Very very good morning to all of you. तो आज मैं एक बिग न्यूज के साथ में आपके सामने आया हूं। वो सभी स्टूडेंट जो अंडर ग्रेजुएट हैं, जो ट्वेल्थ पास आउट हैं, चाहे वो सेमेस्टर वन में है, टू में, थ्री में, फोर में, फाइव में, या आप जो सिक्स में गए हैं या फिर वो ग्रेजुएट हो चुके हैं, उन सब के लिए है ये। लेकिन ट्वेल्थ पास आउट आपका होना चाहिए। गवर्नमेंट ने 4500 प्लस vacancy अभी निकाल दी है, लेकिन इसके अंदर भी ये पोस्ट भी आपके बढ़ जाएंगे, तो ये भी आपकी संभावना है कि इसमें भी आपको एक बढ़त देखने को मिलेगी। तो गवर्नमेंट जॉब के अंदर सरकार ने जो vacancy निकाली है, जैसा कि आप अगर आप देख भी पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर, बस आप यहां पर नोटिफिकेशन में जाकर के देखें कि ये गवर्नमेंट ने आ, आपके पास में ट्वेल्थ लेवल के ऊपर ये आप देखेंगे तो एक सीएचएसएल की vacancy आपके सामने यहां पर आया हुआ है। एसएससी में vacancy आई है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में। मैं फिर से बता देता हूं आप कैसे चेक कर सकते हैं। चलिए एक न्यू टैब लेते हैं। आपको बस कुछ नहीं करना है, गूगल पे एक काम कर लीजिए, बस एसएससी आप टाइप कर लीजिए और गूगल पे आप एसएससी को टाइप कर करके आप सर्च कर लेंगे। पहला ही आपके पास पे आ जाएगा S S C dot nic dot in, इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा और आपके सामने पेज आ गया। तो पेज आने के बाद आप यहां पर देखेंगे, आप पेज नंबर टू पे चले जाइए और पेज नंबर टू पर जाने पर आपको यहां पर एक नोटिफिकेशन नजर आएगी, notice of the combined higher secondary level, इसलिए इसको बोलते हैं CHSL। क्लियर है? जो ट्वेल्थ पास आउट है उनके लिए vacancy है। इसमें अगर आप देखेंगे डियर स्टूडेंट, तो ये एक vacancy आई है। इसकी लास्ट डेट कब है? इसकी लास्ट डेट जो है फॉर्म अप्लाई करने की चार जनवरी है, लेकिन आप लास्ट डेट पे बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि लास्ट डेट पर जब आप अप्लाई करते हैं तो कुछ सर्वर का इश्यू आने की वजह से कई बार फॉर्म जो है वो रह जाते हैं। ये आपका टाइम ठीक है, आप यहां पर इस फॉर्म को आप अप्लाई यहां पर आप जाकर करके अप्लाई कर सकते हैं। तो इसको अप्लाई कर दीजिएगा। अब कुछ बहुत सारे बच्चे हैं जो कि बिल्कुल भी अवेयर नहीं है कि ये होता क्या है। डियर स्टूडेंट, कुछ नहीं करना आपको, एसएससी की वेबसाइट पे जाकर के एक फॉर्म अप्लाई कर देना। अगर आपको इसका आइडिया नहीं है तो आसपास किसी भी आप साइबर कैफे पे जाकर के आप बोल दीजिएगा कि मुझे एसएससी की chsl की जो है वो फॉर्म अप्लाई करना है, वो आपसे आपका फॉर्म वो अप्लाई वहां पर आपका हो जाएगा। जो गर्ल्स हैं उनकी कोई भी फीस नहीं है फॉर्म अप्लाई करने की, जो एससी से हैं बॉयज कैटेगरी से हैं उनकी भी कोई फीस नहीं है अप्लाई करने की, और जो जनरल कैटेगरी के बॉयज हैं उनकी फी है भी तो मात्र सौ रुपए है। सिर्फ सौ रुपए में आप इस चीज को जो है इस vacancy को आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं फिर से बता रहा हूं, ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, ये अप्लाई गवर्नमेंट में आप करेंगे तो फिर क्या होगा, आप जब फॉर्म अप्लाई कर देंगे तो गवर्नमेंट क्या करेगी, आपके चाहे ट्वेल्थ में कितने भी मार्क्स आए हों, चाहे आपके थर्टी थ्री परसेंट हो या हंड्रेड परसेंट हो, गवर्नमेंट कहती है कि हमें इससे कोई लेना देना नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ पास आउट होने चाहिए ट्वेल्थ, बस।
अगर आप 100 परसेंट मार्क्स लेकर के आए हैं तब भी हम आपको सरकारी नौकरी परोस करके नहीं देंगे, और अगर आपके 33 परसेंट मार्क्स आए हैं तब भी हम ये नहीं कहेंगे कि आप सरकारी नौकरी ले नहीं सकते हो। तो सरकार क्या करती है, अपनी एक vacancy निकाल देती है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, सरकार ने एक ऑर्गेनाइजेशन बना रखा है, जैसे कि पेपर लेने के लिए, परीक्षा करने के लिए, आपको ग्रेजुएट करने के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी बना रखी है। ऐसे ही सरकारी जो जितने भी पद निकलते हैं या जो उस पर रिटायरमेंट होता रहता है, वो पदें जो खाली होती रहती हैं, उस पर नियुक्ति के लिए सरकार ने ऐसा ही कमीशन बना रखा है, इसका नाम है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ये क्या करती है, ये इस तरीके से एडवर्टाइजमेंट निकाल देती है कि vacancy आ गई है, ये डेट लास्ट डेट है, और इस एडवर्टाइजमेंट को इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें सारी डिटेल होती है आपकी कि इसमें सिलेबस क्या है आपका, एज आपका क्या कर रहे हैं, फीस स्ट्रक्चर क्या है आपका। तो एज 18 साल से 27 साल अगर कोई कैटेगरी का है तो उसके 5 साल प्लस, मतलब कि 18 से 32 साल तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। तो ये जो है, ये कुछ बेसिक जो है इंफॉर्मेशन, सारे इंफॉर्मेशन आपको इस एडवर्टाइजमेंट पे एसएससी क्या करते हैं, निकाल देती है। अब आपको जैसा मैं कह रहा हूं, आप इसको अप्लाई करोगे, अपना जो है फॉर्म फिल करोगे। फॉर्म फिल करने के बाद अब इसका कोई यूनिवर्सिटी, कोई कॉलेज नहीं होगा, आपको अपने घर पर इसका सिलेबस यहां पे दिया हुआ है, इसमें चार सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे। मैं बता देता हूं आपको चार सब्जेक्ट आपके कौन से पूछे जाएंगे इसमें। चलिए, चार सब्जेक्ट आपके जो इसमें पूछे जा, जाएंगे वो चार सब्जेक्ट आपके हैं। एक आपसे डियर, एक सब्जेक्ट आपका मैथ्स होगा। मैथ्स वो मैथ्स नहीं जो कि आप ने अपने एकेडमिक पे पढ़ा, या फिर वो मैथ्स नहीं जो कि आप अपने ग्रेजुएशन में आपने पढ़ा, उससे अलग मैथ्स होगा, quantitative aptitude and advance maths, ये आपसे यहां पर पूछा जाएगा मैथ्स। अभी मैं आपको ऊपर पर बता रहा हूं रीजनिंग, इंग्लिश, सिलेबस भी लेकर, सिलेबस की वीडियो में लेकर के आऊंगा, इंग्लिश और आपका जीएस, ये चार सब्जेक्ट आपके रहेंगे। अब चार सब्जेक्ट आपके पास में यहां पर पूछे जाएंगे। अब आप सोचेंगे कि सर अगर हम चार सब्जेक्ट को यहां पर स्टडी कर, हम जो है तैयार कर लेते हैं अच्छे से, अगर हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो हमारी मेहनत और हमारा पैसा दोनों बर्बाद हो जाएगा। डियर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यही कोई भी सरकारी नौकरी दे लीजिए, सभी govt job का इक्वल सेम सिलेबस है, सभी govt job का सेम सिलेबस है और यही सिलेबस है, ना तो कोई चैप्टर घटता है ना ही कोई चैप्टर बढ़ता है, ये बिल्कुल ही आपका सेम सिलेबस आपका रहता है। तो अगर आपने एक बार तैयारी किया और एक एग्जाम के लिए फाइट करा, वो सिलेक्शन ले लिया, बहुत अच्छी बात है, नहीं ले पाए तो जस्ट आपको यहां पर एक एसएससी का कैलेंडर भी आपको देखने को मिलता है। जैसे कि मैं दिखाता हूं कि ऐसे सिर्फ एक vacancy नहीं आती है साल में जिसके आप इंतजार में बैठे रहेंगे।
बात यहाँ पर सिर्फ एक vacancy की नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे एसएससी पूरे साल vacancy निकालते रहती है सरकारी नौकरी के। जैसे यहाँ पर देखेंगे आप इसी साइड पर आएँगे तो एग्जामिनेशन कैलेंडर आपको यहाँ से पता लगता है कि कब कौन सा एग्जाम है। जैसे कि सर ये तो एक साल पहले कैलेंडर निकाल दिया था। यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके पास में जनवरी, आपके पास में ये मार्च, आपका अप्रैल और आपके पास में जुलाई, मतलब कि ये आपके पास में मार्च 2022 से ही कैलेंडर पहले का आपका निकला हुआ है। इस कैलेंडर में अगर आप देखेंगे सभी एग्जाम्स के कि कौन सा एग्जाम जिसकी डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट कब आएगा और क्लोजिंग डेट आपका कब रहेगा और एग्जाम किस महीने में होगा, उसके बारे में जानकारी दी जाती है। तो ये आपका 2022 के स्टार्टिंग में ही निकल गया था। यहां पर अगर मैं यहां पर बात करूं, जैसा कि अभी आपके ते-, 23 तक का निकाला हुआ है और यहां पर 2022 में मैं नवंबर की बात करूं तो कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का इससे कहा हुआ था कि ये 5 नवंबर को निकलेगा, 4 दिसंबर जो है इसके पास में, तो इसी के 10-15 दिन ऊपर नीचे होता है और एग्जाम फरवरी में होगा। तो जैसा कि आप कहा गया था कि यहां पर आपकी vacancy आएगी नवंबर में, तो नवंबर में आपके पास में vacancy जो है नवंबर के एंड में और दिसंबर में ये vacancy आपके यहां पर देखने को मिली भी। तो यहां पर आपके पास में vacancy देखने को मिली है। इसी तरीके से यही सेम सिलेबस से अब आप क्या तैयारी कर सकते हैं अपने आप को। आप यहां पर देखेंगे कि आप सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस के भी आपके पास में vacancies आ रही है, सेम सिलेबस रहेगा। फिर एक मल्टीटास्किंग स्टाफ एसएससी की पोस्ट है, इसकी भी vacancy आपके पास में आने वाली है 25 तारीख को और 25 जनवरी को, जनवरी के महीने में। और इसके बाद एक बड़ी न्यूज जो है, यहां पर कांस्टेबल के अंदर 8000 से ऊपर की vacancy मार्च में आएगी और मई में पेपर है। सर पूरे 6 महीने रह गए हैं, जिसकी तैयारी सीएचएसएल के लिए कर रहे हो, सेम प्रिपरेशन से आप कांस्टेबल के लिए भी फाइट करोगे। मैं एक ही बैच में, मैं अलग-अलग बैच बना कर करके अलग-अलग फीस आपसे चार्ज नहीं करूंगा। जो स्टूडेंट मेरे कोर्स में आ रहे हैं, आप मेरे कोर्स में आ रहे हैं, अभी ये फिलहाल स्टार्टिंग का ऑफर है। अगर आप मेरे पास में आ रहे हैं सीएचएसएल के लिए तो आपका बैच मैं सीएचएसएल के लिए रन करूंगा। सीएचएसएल का एग्जाम हो जाएगा, फिर जो नेक्स्ट एग्जाम है वो सिलेबस तो सेम रहेगा, उसी को मैं कंटिन्यू आपके सामने करता रहूंगा। फिर आगे आपके पास में जो है, अ, कांस्टेबल का पेपर आएगा तो देन कांस्टेबल के पैटर्न पर हम लेकर के चीजों को सिलेबस को चलेंगे। तो सरकारी नौकरी चलती रहेगी और मैं आपको इस तरीके से लेके चलता रहूंगा। तो यहां पर आपके पास में मैंने अपना कोर्स लॉन्च कर दिया है सिर्फ और सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए में। अभी दो सब्जेक्ट है, मैथ्स एंड रीजनिंग, जो कि आपको मैं पढ़ाऊंगा। पिछले 10 साल से सरकारी नौकरी की मैं तैयारी मुखर्जी नगर में, अ, जो है करवा रहा हूं। तो आप यहां पर देखेंगे कि आपको नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको मैं पूरे के पूरा एक साल तक आपको मैं पढ़ाऊंगा और उसके बाद भी अगले एक साल तक के आपके पास में मैं आपको वैलिडिटी टाइम एंड टेस्ट आपको दूंगा। टेस्ट वेस्ट सब इसमें आपके होंगे और आपके पास में दो साल का समय रहेगा और हमारे पास में दो साल में कम से कम नहीं, नहीं, नहीं तो तीन से चार लाख सरकारी नौकरी की वैकेंसियां आराम से आ जाएंगी। रेलवे की vacancy आने वाली है। तो ये सभी तैयारियां आपकी जो तीन से चार साल के अंदर आपके पास में ये दो साल के अंदर जो तीन से चार लाख vacancy आएगी, इन सबके लिए मैं आपको फाइट करवाने वाला हूँ। तो आप बिल्कुल भी देरी मत कीजिएगा। अभी तो एक ही फ़ीस में मैं सबकी तैयारी करवाऊँगा, मतलब कि अगर कुछ हल्का फुल्का चेंजेस होगा वो सब लेकर के चलेंगे कंटिन्यू एक ही फ़ीस में। फिर उसके बाद जो है जैसे ही कुछ समय बीत जाता है 24 घंटे, उसके बाद हर अलग अलग चीजों के लिए अलग अलग आपको स्पेसिफिक कोर्स आपको मिलेगा। क्लियर है? आज तो ऑल इन वन कोर्स मैं आपके सामने लॉन्च करने जा रहा हूँ। तो ये मेरे पास में यहाँ पे कुछ जानकारी थी, कुछ डिटेल थी। आपको मैं बता दूँ डियर, आप बहुत लेट हैं, क्योंकि मेरे पास में एक एक ऑफलाइन का बैच जो मुखर्जी नगर में वो एक एक हजार बच्चों का बैच होता है। उस एक हजार बच्चों में से सिर्फ पांच सात बच्चे ही ग्रेजुएट मिलते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि ऑलमोस्ट सभी लोग बारहवीं के बाद ही तैयारी शुरू कर देते हैं और साथ साथ अपनी ग्रेजुएशन लेकर के चलते हैं, ताकि दो तीन साल में इस तरीके से वो तैयार हो जाए कि ग्रेजुएट होते होते एक नौकरी उसके हाथ में हो। बहुत कम देखने को मिलता है कि ग्रेजुएट होने के बाद 24-25 साल, 23 साल होने के बाद, 22 साल का होने के बाद, 15 साल पढ़ाई में देने के बाद अब वो सोच रहा है कि काम क्या करे। उसमें फिर वो 3-4 साल समय लगाएगा, तो 30-32 साल में कमाना शुरू करेगा। और वैसे भी 27 साल सरकार मांगती है, तो कहां 30-32 सोच रहे हैं आप? 27 साल के बाद ही आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। इसलिए बच्चे पहले अवेयर हो जाते हैं कहां पर, बारहवीं पास होने का। आप लेट हो, मैं ये नहीं कह रहा आप जल्दी हो, लेकिन आप लेट हो, दुरुस्त हो, अभी भी आप अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं, अभी भी आपने शुरुआत कर दी तो भी आप ग्रेजुएट होते होते कामयाब आप हो जाएँगे। बाकी डिटेल के लिए आप टीम से कॉन्टेक्ट करें, आपके पास में है। मैं धीरे धीरे आपके पास में ये आपका सीएचएसएल की आपकी vacancy है, डाटा ऑपरेटर की vacancy है, कलर की, की vacancy है, और यहाँ पर आपके पास में जो है सैलरी अलाउंसेस वगैरह मिला कर करके आपके चालीस हजार के आसपास सैलरी आपकी रहेगी। लेकिन ये सैलरी स्टार्टिंग होती है मेरे बच्चे, जो एक समय पर चार हजार रुपए जिनकी तनख्वाह हुआ करती थी, आज रिटायरमेंट का टाइम उनका आया है, तो अभी दस पांच साल बाकी रिटायरमेंट में, आज वो लोग जो है पैंसठ हजार रुपए कमा रहे हैं। तो सरकारी नौकरी में सैलरी कितनी रहती है? कहते हैं सैलरी चालीस हजार रहती है, बस चालीस हजार रहती है। इससे क्या होगा बच्चे, पहली सैलरी चालीस हजार होती है, साल में दो बार इंक्रीमेंट होता है और बीच बीच में पे कमीशन लगता है, तो सैलरी फिर डबल भी होती है। ध्यान रखिएगा, आज चालीस है, एक पे कमीशन दस साल में आता है, चालीस का अस्सी होगा और हर साल पांच सात हजार का इंक्रीमेंट होगा। तो जो आज आप स्टार्ट कर रहे हो तो सवा लाख डेढ़ लाख आने वाले आठ दस साल के बाद आपकी ये तनख्वाह रहेगी यहाँ पर। और सरकारी नौकरी भी है, जॉब भी आपके सिक्योर रहती है यहाँ पर। तो ये एक एक इंपॉर्टेंट बात बताने के लिए आया था मैं। बाकी डिटेल में हम जानेंगे, आप कोर्स के अंदर आइएगा, मैं डिटेल में हर चीज आपको बताऊँगा। बाकी यूट्यूब के माध्यम से भी आप अपने कमेंट में डिमांड रखेंगे, क्या आपके मन में डाउट है, उसके ऊपर भी मैं यूट्यूब पे फ्री सेशन आपके लिए लेकर के आऊँगा। तो बिल्कुल अवेयर हो जाए, अलर्ट हो जाए। हमारा शिक्षा धाम है जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप देखेंगे, तो शिक्षा धाम पर मैंने जो है कोर्स को लॉन्च कर दिया है। तो अगर आप देखेंगे नोटिस नोटिस कंटेंट स्टोर हमारे पे जाएँगे आप, तो आप हमारे पास में गवर्नमेंट जॉब का एक बैच बनाया है मैंने, जो कि आपके पास में सिर्फ और सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए का है। ऑल इन वन दे रहा हूं आज। कल के कोर्सेज भी आपके ज्यादा हो जाएंगे, प्राइसेस भी ज्यादा हो जाएंगे और ऑल इन वन भी नहीं रहेगा, सिर्फ तीन महीने चार महीने का रहने वाला है वो, पांच महीने या छह महीने का कोर्स चलेगा। आज ऑल इन वन है। तो आज जैसे वीडियो आप देखें, टीम से कांटेक्ट करें और आप अगर आप चाहते हैं कि ऑफलाइन पढ़ना, तो जो भी दिल्ली के स्टूडेंट हैं, तो मेरा जो है शकूरपुर के अंदर जो है, जो नेताजी सुभाष प्लेस के एक किलोमीटर में आता है और रानीबाग आप कह सकते हैं, तो यहां पर आप शकूरपुर में मेरी क्लासेस हैं, वो आप एड्रेस ले लेंगे। आप ऑफलाइन आकर के भी इस क्लासेस को ले सकते हैं, क्योंकि मेरे पास में ऑफलाइन बच्चे भी यहां पर बैठे रहते हैं और ऑनलाइन मैं आपको जो है ऑनलाइन भी क्लासेस देता हूं। अगर आप ऑफलाइन लेना चाहते हैं तो कॉन्टेक्ट कीजिए और ऑफलाइन आप हमारे साथ में जुड़, जुड़ जाइए। यहां पर भी मैं सेम फैसिलिटीज देने वाला हूं, बट फीस ऑफलाइन की अलग होती है। मैथ्स एंड रीजनिंग की फीस जो है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज रहती है और पूरा का पूरा मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश जीके की फीस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज रहती है ऑफलाइन में। फिलहाल अभी मैं मैथ्स एंड रीजनिंग का सस्ता सबसे नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपके लिए लॉन्च कर रहा हूं, जो ऑनलाइन कोर्स है, मैथ्स एंड रीजनिंग ऑनलाइन है। तो ऑफलाइन जो आना चाहते हैं वो भी कॉन्टेक्ट करें, जो ऑनलाइन आना चाहते हैं वो भी कॉन्टेक्ट करें और विश्वास कर करके आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। Thank you ji, thank you so much.